कई देशों में पैर पसारने के बाद कोरोना ने भारत में भी कहरा मचा रखा है इसे बीच बॉलिवुड के सबसे बड़े अवार्ड आईफा कोरोना के कारण आगे बढ़ गया है जिहां मधिप्रदेश पे पहली बार होने वाला आईफा अवार्ड टाल दिया गया है गौरतलव है कि ये फंक्षन 27 से 29 मार्च को इंदोर और भूपाल में आयोजित होने वारा था मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सरकार से चर्चा के बाद आईफा के आयोजिकों ने कारिक्रम को टाल दिया है दर्शकों और एक्टर्स के स्वास्त को देखती हो ये फैसला कि गया है कारिक्रम की अगली तारिक की घोषना जल्दूगी बदिपदेश के इंदौर और भूपाल में आईफा अवार्ड को लेकर जो शोर से तयारियां चल रही थी यही नहीं फिल्म इंडस्ट्री भी इंदौर आने और आईफा का हिस्सा बनने के डे उचसुक थी हाल ही में आईफा में नॉमिनेट होने वाली फिल्मों की घोषना की गए इसके साथ ही इसका इंविटेशन भी सामने आया था वही कोरोना के मरीजों की संख्यात दिन बदिन बढ़ती जा रही है देश में अब तक कुल 31 लोगों में ये वाइरस पाया गया है subscribe our channel and press the bell icon for more updates